जय हिंद दोस्तों, वेलकम है आपका Vijaypath Defence Education Palampur में। आज है 14 सितंबर 2021 और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Himachal Pradesh के most important five current affair के क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम हिमाचल पुलिस और फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। साथ में जितने भी हिमाचल के अपकमिंग एग्ज़ाम है, चाहे वो आपका एच पी यू क्लर्क हो या पंचायत सेक्रेटरी का एग्ज़ाम हो, उसमें आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये रहने वाले हैं। सो वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, Himachal Pradesh के किस स्थान पर चौरासी मंदिरों का समूह है? तो बाइलैंग्वेज क्वेश्चन आपके लिए है, जिसको हिंदी में इजीली अंडरस्टैंड है या फिर जिसको इंग्लिश में इजीली अंडरस्टैंड है वो वहाँ से अपना डाउट क्लियर कर सकता है। In which place of Himachal Pradesh is there a group of 84 temples? तो Himachal Pradesh का भरमौर एक ऐसा स्थान है जहाँ पे चौरासी मंदिरों का समूह है और ये हमारा पड़ता है जिला चंबा में। और हाल ही के लिए प्रसिद्ध हुआ है क्योंकि मणिमहेश यात्रा जो है वो शुरू हो गई है और उसका स्नान जो है वो हाल ही में होना है, तो उसके लिए जो है वो चौरासी मंदिर जो है वो इस बार फिर से नए रूप से उभर के आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गुजरात के नए मुख्यमंत्री कौन बनाए गए हैं? तो who was the who has the become new chief minister of Gujarat recently? तो भूपेंद्र रजनीकांत पटेल को हाल ही में गुजरात के नए मुख्यमंत्री घोषित किया गया है। और हाल ही के वहाँ के गवर्नर की बात करें तो आचार्य देवव्रत गुजरात के नए गवर्नर हैं, जो कि पहले हिमाचल के गवर्नर भी रह चुके हैं। और अगर बात करें कि कौन से नंबर के ये मुख्यमंत्री रहेंगे तो बाईसवें नंबर के ये कार्यकाल के अकॉर्डिंग मुख्यमंत्री रहेंगे। और अगर बात करते हैं कि अगर रेपिटेशन के अकॉर्डिंग कि कितने चेहरे जो हैं वो वहाँ पे मुख्यमंत्री के तौर पे देखे गए हैं, तो इनका नंबर आता है सेवनटीन्थ। तो सेवनटीन्थ नंबर के भी ये मुख्यमंत्री गुजरात के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में सर्वश्रेष्ठ कैंपस में किस एनआईटी को जाना जाता है? Which National Institute of Technology has the best campus in the country is known to? तो उसको जाना जाता है एनआईटी हमीरपुर से, जो कि हमारा Himachal Pradesh में स्थित है। और इसके लिए प्रसिद्ध हुआ था क्योंकि हाल ही में कोरोना की वजह से इसकी एक रैंकिंग जो है वो नीचे चली गई है। पहले इसकी रैंकिंग थी नाइन्टी एट्थ और अभी जो हाल ही में एक नई रिपोर्ट आई है रैंकिंग के अनुसार, तो उसमें ऑल इंडिया में इसका एक नंबर जो है वो नीचे गिर चुका है और नया नंबर आया है 99। और इसके जो डायरेक्टर हैं डॉक्टर ललित अवस्थी हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए डायरेक्टर से भी बनता है कि जो हमारी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वहाँ के कुलपति कौन है, या फिर जो हमारी आईआईटी या एनआईटी होती हैं वहाँ के डायरेक्टर कौन हैं।
और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि ये एनआईटी कब बना था? तो 1986 में जो है वो हमीरपुर में ये रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज था जिसको आरईसी के नाम से जानते थे, और 2002 में इसे जो है वो एनआईटी का नाम दे दिया, जिसको हम अभी जानते हैं national institute of technology. Next one है, प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिवस पर हिमाचल प्रदेश में कौन सा अभियान चलाया जाएगा? तो ऐसा कौन सा कैंपेन है जो हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के ऊपर हाल ही में चलाना है? तो ये भाजपा जो है वो चलाएगी और इसका नाम है सेवा और समर्पण अभियान। सतारह सितंबर से सात अक्टूबर के बीच में जो है वो सेवा और समर्पण अभियान चलाया जाएगा और इसके अध्यक्ष हैं सुरेश कश्यप जी, जो कि भाजपा के भी हिमाचल के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के स्वर्ण जयंती पर कब विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया जा रहा है? तो एक स्पेशल सेशन जो है वो हिमाचल प्रदेश विधानसभा के द्वारा बुलाया जा रहा है कि क्योंकि हिमाचल प्रदेश की गोल्डन जुबली 2021 में पूरी हुई है, तो इसके मुख्य अतिथि बुलाए गए हैं राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद और ये सत्र बुलाया जाएगा सतारह सितंबर को। और हिमाचल प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष की बात करें तो उनका नाम है विपिन सिंह परमार। तो आज के क्वेश्चन इतने ही हैं आपके लिए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। डेली वीडियो को आप देखें ताकि आपके करंट अफेयर में कोई भी कमी ना रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आप हमारे साथ व्हाट्सएप ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं जिसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर पीडीएफ और नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा या फिर जो स्क्रीन के ऊपर ऊपर आपको नंबर दिया है वहाँ पे आप मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।